दोस्तों very good morning to all of you. Target Study IQ के आज के इस शानदार वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज का जो हमारा पहला प्रश्न बना है वो बना है उत्तराखंड से रिलेटेड, और उत्तराखंड से आजकल बहुत सारे क्वेश्चंस बन रहे हैं, उन सभी को इस वीडियो में आपका रिवीजन भी करवा दूंगा। तो क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर बना है कि उत्तराखंड का जो पर्यटन है हाल ही में कोविड नाइन्टीन की वजह से बहुत ही ज़्यादा अफेक्टेड हुआ है। हर साल लाखों लोग उत्तराखंड विजिट करने के लिए जाते हैं। तो एक बार फिर से उत्तराखंड में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए कौन से अभिनेता जो हैं ये रियलिटी शो जिसका नाम है हंड्रेड डेज इन हेवन को होस्ट करेंगे। तो उत्तराखंड पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए ये जो हंड्रेड डेज इन हेवन ये जो रियलिटी शो है इसको होस्ट करने वाले अभिनेता का नाम है Amitabh Bachchan. Option number B Amitabh Bachchan इसका राइट आंसर हो जाएगा। और ये बहुत ही शानदार वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की लिस्ट में आता है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये जो शो होगा ये एक तरीके से उत्तराखंड के पर्यटन को बढ़ाने बढ़ाने के लिए एक एड शो होगा। साथ ही साथ में अब हम डिस्कस करते हैं उत्तराखंड से रिलेटेड जितने भी करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस बन सकते हैं उनको हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो उत्तराखंड से रिलेटेड क्या-क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं, पहला तो ये कि आपको अभी हाल ही में मैंने क्वेश्चन करवाया था कि उत्तराखंड का जो उच्च न्यायालय है उसके जो मुख्य न्यायाधीश बनाए गए हैं वो चुने गए हैं जस्टिस आर एस चौहान। तो अच्छे से याद रखना, उत्तराखंड उच्च न्यायालय के जो मुख्य न्यायाधीश हैं वो जस्टिस आर एस चौहान को बनाया गया है, ये आप लोग याद रखेंगे। फिर उसके बाद में क्वेश्चन है कि भारत का जो पहला भारत का पहला पॉलीनेशन पार्क जो है इसको उत्तराखंड के हल्द्वानी में स्थापित किया गया है। तो भारत का जो पहला पॉलिनेशन पार्क है इसको उत्तराखंड के हल्द्वानी में स्थापित किया गया है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन बनेगा कि भारत का पहला मॉस गार्डन, भारत का पहला मॉस गार्डन खुरपाताल नैनीताल जिले में उत्तराखंड राज्य में ही स्थापित किया गया है। तो देखो, भारत की जितने भी पहला नाम से क्वेश्चन बनेगा तो वो क्वेश्चन तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट हो जाता है। जैसे भारत का पहला पॉलिनेशन पार्क उत्तराखंड में, भारत का पहला मॉस गार्डन वो भी उत्तराखंड में। साथ ही साथ में क्वेश्चन मैंने आपको कुछ दिन पहले करवाया था कि एक आसन कंजर्वेशन वेटलैंड है जिसको हाल ही में रामसर साइट्स में शामिल किया गया है। तो ये जो असन कंजर्वेशन है ये भी उत्तराखंड से बिलोंग करती है ये साइट, और ये जो असन कंजर्वेशन है ये उत्तराखंड की पहली ऐसी वेटलैंड साइट है जिसको रामसर कंजर्वेशन में शामिल किया गया है।
तो इस चीज़ को भी आप लोग याद रखेंगे। फिर इसी प्रकार से उत्तराखंड की समर कैपिटल भी हाल ही में बनाई गई थी। तो उत्तराखंड का जो चमोली जिला है, चमोली ज़िले की एक जगह है जिसका नाम है गैरसैन। तो गैरसैन ये जो है जगह, इसको उत्तराखंड की समर कैपिटल बनाया गया है। तो ये भी आप लोग याद रखेंगे, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। फिर बना है कि भारत का पहला जो लाइकेन पार्क है, भारत का पहला लाइकेन पार्क है, उसको भी उत्तराखंड के मुनसियार में खोला गया है। तो उत्तराखंड के मुनसियार, उत्तराखंड के मुनसियार, उत्तराखंड के मुनसियार में भारत का पहला लाइकेन पार्क जो है ये ओपन किया गया है। तो ये भी आपको याद रखना है। तो यहाँ पर हमने तीन चीज़ें ऐसी पढ़ी जो कि उत्तराखंड में पहली बार पॉलिनेशन पार्क, मॉस गार्डन और ये आपका लाइकेन पार्क, ये पहली बार उत्तराखंड में ही खोले गए हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। उससे पहले दोस्तों आपसे बोलना चाहूँगा कि हमारा जनवरी से लेकर दिसंबर तक का जो मंथली PDF है टॉपिक वाइज, इसका PDF तैयार हो चुका है और इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे रखा है। जो लोग भी इसको लेना चाहते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, वहां से जाकर आप परचेज कर सकते हैं। क्वेश्चन बनेगा, किस संगठन ने Doppler weather radar, Doppler weather radar, एक तरीके से एक रडार सिस्टम होता है, इसका निर्माण किया है। तो हाल ही में ये जो एक वेदर रडार है जिसको डॉपलर वेदर रडार के नाम से जानते हैं, इसको हाल ही में B E L, B E L, B E L, तो हाल ही में डॉपलर वेदर रडार को D E B E L के द्वारा इसका निर्माण किया गया है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हैं ये वो रडार सिस्टम है, ये वो रडार सिस्टम है जिसको हाल ही में बी ई एल के द्वारा बनाया गया है। तो इसको ही हाल ही में बी ई एल के द्वारा बनाया गया है। अब एक बहुत ही शानदार क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि इस रडार सिस्टम का उद्घाटन किसने किया है। तो ये जो डब्लू, ये जो डी डब्लू आर है, इसका उद्घाटन किया है केंद्रीय पृथ्वी विज्ञान मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन। तो डॉक्टर हर्षवर्धन ने इसका जो है उद्घाटन किया है, ये भी आपको पता होना चाहिए। इस रडार को, इस रडार को उत्तराखंड में स्थापित किया गया है। उत्तराखंड में दो जगह हैं, पह, पह, उत्तराखंड की एक जगह मुक्तेश्वर यहाँ पर और हिमाचल प्रदेश के कुफरी, इन दो जगह पर इस रडार सिस्टम को लॉन्च किया गया है। तो ये दोनों जगह भी आपको याद रखनी है। आगे चलते हैं।
इसी से जुड़ा हुआ एक क्वेश्चन पढ़ते हैं कि हाल ही में आईएमडी ने अपनी स्थापना की 146वीं स्थापना मनाई है और इसी के अवसर पर, इसी के अवसर पर एक पत्रिका लॉन्च करी गई है। उस पत्रिका का बत्तीसवां जो संस्करण है उस पत्रिका का नाम है मौसम मंजूसा। तो इस मौसम मंजूसा नाम की एक पत्रिका को भी इस अवसर पर लॉन्च किया गया है, तो ये भी आपको याद रखना है। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो इसको लाइक और शेयर करना भी ना भूलें। क्वेश्चन बनेगा कि इंटरनेशनल माइग्रेशन 2020 हाइलाइट्स के अनुसार विश्व में सबसे अधिक प्रवासी किस देश में है? तो आंसर हो जाएगा भारत। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में इस रिपोर्ट को जारी किया गया है। अगला क्वेश्चन बनेगा कि हाल ही में एक ऑर्गेनाइजेशन है टी ई पी सी, इसका नया चेयरमैन किसे बनाया गया है? तो आंसर यहाँ पर देखिए बताने से पहले आपको बताना चाहूँगा, वैसे तो इसका आंसर हो जाएगा संदीप अग्रवाल। संदीप अग्रवाल इसका राइट आंसर हो जाएगा, लेकिन उससे पहले आपको ये ऑर्गेनाइजेशन का नाम पता होना चाहिए। टी ई पी सी इसका फुल फॉर्म हो जाएगा telecom equipment and services export promotion council. ये जो टी ई पी सी नाम से काउंसिल है, इसका जो चेयरमैन है ये बनाया गया है संदीप अग्रवाल को। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा कि हाल ही में संदीप अग्रवाल को टी ई पी सी का नया चेयरमैन बनाया गया है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में एक क्वेश्चन बनेगा कि हाल ही में किसने January 2021 में भारत की पहली स्वदेशी रूप से विकसित driverless metro car, driverless metro car का अनावरण किया है? तो राइट आंसर हो जाएगा हाल ही में राजनाथ सिंह ने। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। राजनाथ सिंह ने भारत की पहली ड्राइवरलेस मेट्रो कार का अनावरण किया है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एक ड्राइवरलेस मेट्रो कार है जिसका उद्घाटन राजनाथ सिंह जी के द्वारा किया गया है, जिसमें कि राजनाथ सिंह को आप यहाँ पर देख सकते हैं। आगे चलते हैं, क्वेश्चन बनेगा कि one school one IAS, one school, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, आपको इसको इसका आंसर पढ़ के भी आपको अच्छा लगेगा। वन स्कूल वन आईएएस योजना को भारत के किस राज्य में हाल ही में लॉन्च किया गया है, शुरू किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा केरला। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा कि हाल ही में वन स्कूल वन आईएएस योजना को भारत के राज्य केरल में शुरू किया जा रहा है, तो केरल इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए केरला इसका राइट आंसर हो जाएगा, जहां पर वन स्कूल वन आईएएस योजना को हाल ही में शुरू किया गया है।
तो इसमें आप देख सकते हैं केरल के जो राज्यपाल हैं, जिनका नाम आप लोग कमेंट करके बताएंगे, उनके द्वारा ही one school one IAS initiative for free civil services coaching in Kerala, यानी कि केरला में दस हज़ार बच्चों को चुना जाएगा। ऐसे दस हज़ार बच्चे जो कि मेहनती हों और आर्थिक रूप से कमज़ोर हों, ऐसे छात्रों को सिविल सर्विसेज और अदर गवर्नमेंट एग्ज़ाम की तैयारी के लिए बिल्कुल free of cost coaching provide करवाई जाएगी। तो ये चीज़ जो है उत्तरा केरला में हाल ही में शुरू करी गई है। तो केरल में one I S one school one I S नाम से इस योजना को शुरू किया गया है, जिसमें कि फ्री ऑफ कॉस्ट बच्चों को इसमें मुफ्त में आई एस की कोचिंग करवाई जाएगी। दोस्तों, जो ऊपर हम लोगों ने उत्तराखंड वाले क्वेश्चंस किए थे उसका एक पॉइंट है वो जो मिस हो गया था, जो नीचे यहाँ पर मैंने दे रखा है। ये जो पॉइंट है इसको आप लोग ऊपर वाले क्वेश्चन में इसको रखेंगे कि भारत का पहला जो हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र है उसको भी उत्तराखंड के उत्तर काशी में के जंगलों में विकसित किया जाएगा। तो ये भी आप लोग याद रखना, भारत का पहला जो हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र है इसको उत्तराखंड में स्थापित किया जा रहा है। क्वेश्चन बनेगा, एनडीआरएफ ने 18 जनवरी 2021 को अपनी स्थापना का कौन सा दिवस मनाया है? तो एनडीआरएफ ने 18 जनवरी 2021 को अपनी स्थापना का सोलहवां दिवस मनाया है, यानी कि उसकी स्थापना के 16 दिवस। तो ऑप्शन नंबर ए इसका, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। एनडीआरएफ ने 18 जनवरी 2021 को अपनी स्थापना के 16 दिवस मनाए हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आप एनडीआरएफ का लोगो देख सकते हैं, जिसको, जिसने हाल ही में 18 जनवरी को अपनी स्थापना के सोलह स्थापना दिवस मनाया है। क्वेश्चन बनेगा कि प्रधानमंत्री मोदी जी ने कितने हजार करोड़ रुपए के स्टार्टअप इंडिया सीड फंड की घोषणा करी है? तो आंसर हो जाएगा option number C, one thousand crore. तो वन थाउजेंड करोड़ इसका राइट आंसर हो जाएगा कि हाल ही में पीएम मोदी ने स्टार्टअप इंडिया सीड फंड की शुरुआत करी है, जिसके तहत एक हज़ार करोड़ रुपए इसकी कीमत, इसके फंड का एलोकेशन किया गया है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आपको याद रखना है कि मैंने आपको कल एक क्वेश्चन करवाया था कि हाल ही में एक समिट यानी कि एक सम्मेलन जिसका नाम है प्रारंभ स्टार्टअप इंडिया इंटरनेशनल समिट 2021, इसमें प्रधानमंत्री मोदी जी ने इस समिट के दौरान ही इस फंड की घोषणा करी थी। और इस फंड की का शुभारंभ उद्घाटन किसने किया था, ये क्वेश्चन मैंने कल आपको करवाया था, इसका आंसर आप लोग बताएंगे। तो इस फंड की जो वैल्यू है, जो इसका शुरुआत है, वो एक हज़ार करोड़ रुपए इसकी वो फंड की वैल्यू रखी गई है।
अब इस नए फंड में क्या होगा? इस नए फंड में, इस नए स्टार्टअप में उनकी जो जो स्टार्टअप कंपनीज है उनकी वृद्धि को बढ़ावा देने के मामले से, मामले के लिए इस योजना को शुरू किया गया है। अगला क्वेश्चन बनेगा कि हाल ही में US India Business Council U S I B C U S I B C की वाइस चेयरमैन किसे बनाया गया है? तो आंसर हो जाएगा हाल ही में Kiran Mazumdar. Option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा कि हाल ही में किरण मजूमदार को यूएस इंडिया बिज़नेस काउंसिल यानी कि यूएसआईबीसी का चेयरमैन बनाया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं। इस काउंसिल में तीन नए वाइस प्रेसिडेंट बनाए गए हैं। उनमें से एक है किरण मजूमदार शाह, जो कि बायोकॉन कंपनी की का सीईओ हैं। दूसरे हैं मिलिंद पंत, जो कि एमवे के सीईओ हैं। तीसरे हैं एडवर्ड नाइट, जो कि नेस्डेक के उपाध्यक्ष हैं। कई बार एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि जो किरण मजूमदार शाह हैं, ये कौन सी कंपनी, कौन सी फार्मा कंपनी की संस्थापक हैं? तो ये बायोकॉन कंपनी की संस्थापक हैं। क्वेश्चन बनेगा कि आई डबल एफ आई में Indian personality of the year पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? तो आंसर हो जाएगा विश्वजीत चटर्जी। हाल ही में विश्वजीत चटर्जी को I double F I Indian personality of the year award से हाल ही में सम्मानित किया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें आप लोग देखेंगे ये जो विश्वजीत चटर्जी हैं, इसका फोटो भी यहाँ पर आप देख सकते हैं। लिखा है विश्वजीत चटर्जी भारतीय व्यक्तित्व पुरस्कार से सम्मानित। तो ये इनका फोटो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसमें आप इसका एक और फोटो देखेंगे, आई डबल एफ आई में Indian personality of the year Vishwajeet Chatterjee को घोषित किया गया है। इस बार आप इनका फोटो भी देख सकते हैं। क्वेश्चन बनेगा दोस्तों, आज का क्वेश्चन जिसका आंसर आपको देना है कि इस वर्ष 2021 में देश का कौन सा गणतंत्र दिवस मनाया जाएगा। अपना आंसर कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। Thank you for watching this awesome video.